शकुंतला सुबह सुबह हॉल में बैठी टीवी पर भजन देख रही होती है। तभी शकुंतला की बहू रिंकू अपनी सास के लिए चाय लेकर आती है।
माँ जी, मुझे तो पूरी रात नींद ही नहीं आई। कल बाजार में शराबी को क्या सबक सिखाया आपने?
अरे ऐसे ड्रामे तो तुझे अब रोज देखने को मिलेंगे और मुझे तो अब इनकी आदत हो गई है।
माँ जी, उसे तो मैं 2 दिन से देख रही थी। मैं जब भी बाजार जाती थी ना तो देखती थी वो अपनी बीबी को मारता रहता था, लेकिन कल तो आपने उसे क्या मारा और पुलिस के हवाले भी कर दिया।
हाँ बहू, मेरी आदत है कि जहाँ अत्याचार होते देखती हूँ तो मुझसे रुका नहीं जाता। अरे हम औरत हैं तो क्या हुआ, हम क्या कुछ कर नहीं सकते हैं?
माँ जी, फिर तो मैं एकदम सही घर में आई हूँ। मुझे आपकी जैसी सास की तलाश थी जो कड़क मिजाज की हो और एक बार वो किसी के सामने खड़ी हो जाए ना तो बस।
वैसे मोहल्ले के आधे से ज्यादा लोग मुझसे डरते हैं। सच कहूँ बहू तो मैंने मोहल्ले में अपना दबदबा बना रखा है।
अरे शकुंतला, किसके दबदबे की बात कर रही है तू? और कल तू क्या करके आई है जो पूरा मोहल्ला तेरी तारीफ कर रहा है?
अरे विमला काकी, कल तो आपको वहाँ बाजार में होना चाहिए था। माँ जी ने क्या उस शराबी को दे ला दे घुसा और वो तो गिड़गिड़ाने लगा। तभी माँ जी ने पुलिस को फोन किया और पुलिस वाले आए और उस शराबी को थाने ले गए।
अरे क्या बात है शक्कू, तू तो छाई हुई है सच कहूँ, और तू हमारे पूरे मोहल्ले की प्रधान बनने के लायक है।
गली गली में शोर है, हमारा नेता चोर है।
अरे अब बस भी करो बहू, तू जाकर खाना बना ले और घर के कामों में भी ध्यान दे। और अब ये बातें तो 2-4 दिन के लिए ताज़ा खबरें बनी रहेंगी।
शकुंतला बहुत दिलेर थी। वो किसी को भी मुसीबत में देखती तो वो अपनी जान की परवाह किए बिना उसे बचाने निकल पड़ती और इससे ज्यादा तो वो बहादुर थी और अपने हीरोपंती के लिए जानी जाती। एक रोज दोपहर के समय विमला शकुंतला के घर आती है।
अरे शकुंतला उठना जल्दी, अपने मोहल्ले की बहू बेटियों पर सब्जी वाला नजर डाल रहा है।
अरे ऐसा क्या हो गया, तू तो मुझे किसी दिन डरा कर अटैक ही करवाएगी।
हाँ हाँ क्यों नहीं, तू तो मेरी वजह से ही मरेगी। अभी ये सब छोड़ और चल तुझे कुछ दिखाऊं मैं। मैंने तुझे कहा था ना, कांता के घर वो सब्जी वाला आता है तो वो अपने घर को बंद कर लेती है। अरे ये औरत मोहल्ले की बहू बेटियों को बिगाड़ रही है। अरे खुद की बेटी तो भाग गई ये सब देखते देखते।
अरे क्या बात कर रही है तू, तूने सच में अपनी आंखों से देखा क्या कि वो सब्जी वाला कांता के घर गया?
हाँ हाँ माँ जी, मैंने भी एक मोटे से आदमी को कांता काकी के घर में जाते देखा जब मैं छत पर कपड़े डालने गई थी।
चल इसी वक्त का तो मैं कब से इंतजार कर रही थी, मैं इन दोनों को रंगे हाथों पकड़ लूं। बहू तू तो कांता के दरवाजे की दूसरी तरफ खड़ी रही हो और मैं और विमला उसके घर पर जाके हल्ला बोल देते हैं।
अरे अब क्या हम यही बातें बनाते रहेंगे? वहाँ वो अपना काम भी करके निकल जाएगा। चलना बहू, शक्कू चलना।
आइए देखते हैं।
अब तीनों कांता के घर पहुंचते हैं, जहां कांता का घर अब बंद होता है और विमला कांता के गेट को पीटने लगती है।
क्या बात है? अरे आ रही हूँ, कौन है जो इतनी जोर जोर से दरवाजा पीट रहा है?
अरे विमला, क्या बात हो गई जो तू मेरे घर के दरवाजे को तोड़ने पर लगी हुई है?
अरे तू परली साइड हट। शक्कू तू उस कमरे में देख, मैं इस कमरे में देखती हूँ। आज तो उसे पूरे मोहल्ले में चप्पलों की माला पहनाकर घुमाऊंगी।
अरे ये क्या तरीका है मेरे घर में घुसने का? और तुम दोनों किसे ढूंढ रहे हो?
अब जैसे ही विमला कांता के कमरे के पास जाती है, वैसे ही उस कमरे का दरवाजा खोलने नहीं देती और किसी दीवार की तरह उस कमरे के आगे खड़ी हो जाती है।
शकुंतला यहाँ आ, वो कलुआ यही है इसी कमरे में। और तू कांता, तुझे शर्म नहीं आती? सब्जी वाले को घर में बंद करके रख रखा है और उसके साथ गुलू गुलू कर रही है।
अरे तू इसे दूर कर और मैं देखूं कहाँ है वो सब्जी वाला। उससे तो मेरी पुरानी दुश्मनी है, कई बार उसने मुझे सड़े हुए टमाटर दिए हैं। आज मैं उसका हिसाब पूरा करके रहूंगी।
अरे नहीं है उसमें कोई, तुम दोनों को मैं बाद में देख लूंगी। तुम दोनों ने चिल्ला चिल्ला कर पूरे मोहल्ले वाले को इकट्ठा कर दिया है।
ये रहा। विमला कहाँ है तू? जल्दी आ और इस पर अपना हाथ साफ कर ले।
हाँ हाँ, इसने मुझे एक रोज हरी मिर्च और धनिया नहीं दिया था और मुझे कहता है कि मैं लालची हूँ।
अब शकुंतला और विमला दोनों ही कांता के घर चोरी छुप के आए सब्जी वाले को खूब पीटती है, जिसमें रिंकू भी अपना हाथ साफ कर लेती है, लेकिन कांता की इस वजह से खूब बदनामी होती है।
कांता, तुझे मैं आखिरी बार समझा रही हूँ, अब तेरे घर में मोहल्ले वालों को कोई आता जाता दिखा ना तो उसके साथ तू भी मोहल्ला छोड़कर चली जाएगी। अभी तो तुझे बस वार्निंग दे रही हूँ।
तुम दोनों saas bahu की ये हीरोपंती है ना, किसी दिन धरी की धरी रह जाएगी। मैं बता देती हूँ तुम दोनों को।
हाँ हाँ ठीक है, अब क्या मोहल्ले की बहू बेटियों पर तेरा असर पड़ने दूँ?
शकुंतला की इस बहादुरी से मोहल्ले वाले न सिर्फ शकुंतला की बल्कि उसकी बहू रिंकू की भी खूब तारीफ करते हैं।
शकुंतला देख, मैं भी इस काम में तेरा साथ देती, लेकिन तारीफ हुई भी तो तेरी और तेरी बहू की। अरे लेकिन ये सबको कौन बताएगा कि बताया तो मैंने ही था कि कांता के घर में सब्जी वाला आया है।
अरे अगली बार बता दूंगी, अब तू घर जा और नींबू पानी पी। देखा मैंने उस सब्जी वाले को मारते हुए तेरा बीपी कितना हाई हो गया था।
सच्ची यार, मेरा तो खून जल जाता था उस सब्जी वाले को देखकर, क्योंकि ये पहले मुझ पे लाइन दे रहा था, लेकिन जब तक मैं इसे हाँ बोलती तब तक ये कांता पर डोरे डालने लगा।
तभी कहूँ विमला काकी को इस पर इतना खुंदस क्यों है?
शकुंतला और रिंकू की तो मोहल्ले में खूब तारीफें हो रही थी और शकुंतला और रिंकू भी बहुत खुश थी, लेकिन saas bahu की ये हीरोपंती अभी और बड़ा धमाका करने वाली थी, जिससे वो दोनों ही अनजान थे। देर रात जब रिंकू पानी पीने के लिए उठती है तो वो देखती है कि उसकी पड़ोसन के घर में एक आदमी घुस रहा था।
ये तो लेटेस्ट न्यूज है।
ये देखकर रिंकू तुरंत अपनी सास को उठाने जाती है।
क्या हुआ बहू, क्यों इतने रात में परेशान कर रही है? फिर से राकेश खर्राटे ले रहा है क्या?
नहीं नहीं माँ जी, ऐसा कुछ भी नहीं है, बल्कि विमला काकी के घर में चोर घुसते हुए मैंने अपनी आंखों से देखा है। और आप तो जानती हैं विमला काकी की बहू कल ही मायके गई है और उनका बेटा भी घर पर नहीं है। विमला काकी की जान खतरे में है। सासू माँ जल्दी चलिए।
अरे ऐसे कैसे, चल हम विमला के घर चलते हैं, हम उसे कुछ भी नहीं होने देंगे।
इतना बोलने के बाद ही शकुंतला और रिंकू विमला के घर पहुंचते हैं और विमला के हॉल की खिड़की से अंदर पहुंचते हैं तो वो विमला के कमरे से आवाज सुनते हैं।
इतनी देर क्यों लगा दी आने में? मेरी तन्हा रातों में मुझे तुम्हारी जरूरत थी।
माँ जी, ये विमला काकी को क्या हो गया है? कहीं चोर ने उन्हें कुछ सूंघा तो नहीं दिया?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, जरूर विमला का भी किसी के साथ कुछ चल रहा होगा, रुकना अभी पता चल जाएगा।
इतना बोलकर शकुंतला विमला के कमरे का गेट खोल देती है और दोनों ही सास बहू ये नजारा देखकर हैरान हो जाती हैं कि विमला उस सब्जी वाले की बाहों में थी जिसे 2-3 दिन पहले उसने शकुंतला और रिंकू के साथ मिलकर मारा था।
तू शक्कू यहाँ क्या कर रही है? ये तो मेरे घर में घुस आया था।
वो तो दिख रहा है, और तूने जो बोला था वो हमने सुना भी था।
माँ जी, अब तो विमला काकी की पोल भी खोलनी ही पड़ेगी, वरना मोहल्ले की बहू बेटियों पर क्या असर पड़ेगा।
शकुंतला ने इतना बोला ही था कि रिंकू विमला के घर पर चोर चोर का शोर मचा देती है। वो तेज तेज की चिल्लाने लगती है तो आधी रात के समय सभी की नींद टूट जाती है और सभी पड़ोसी अब विमला के घर पर आ जाते हैं। मोहल्ले वाले भी रिंकू की आवाज सुनकर जब उठ ही चुके थे तो वो विमला के घर पर पहुंचकर जो देखते हैं उसे देखकर अब सभी के होश उड़ जाते हैं कि सब्जी वाले को सब चोर मान बैठे थे। जिसके बाद पड़ोसी भी अब अपना हाथ साफ करने के लिए उस सब्जी वाले की जमकर धुलाई करते हैं और विमला की भी खूब बदनामी होती है। सब्जी वाला तो वो मोहल्ला छोड़कर ही हमेशा के लिए चला जाता है और विमला भी फिर कभी किसी से भी इश्क नहीं लड़ाती और शकुंतला और रिंकू की खूब वाहवाही होती है कि आखिर उन्होंने एक बार फिर बड़ा नाम करके दिखाया है और इसी तरह वो ऐसे ही अपनी हीरोपंती आए दिन दिखाया करती। पूनम अपने कमरे में बैठकर बालों में मेहंदी लगा रही थी, तभी वहां पूनम की सास सुधा आती है और पूनम को मेहंदी लगाते देखकर उसकी सास कहती है,
अरे बहू, तू बालों में मेहंदी क्यों लगा रही है? कोई काम नहीं है घर में क्या, जो मेहंदी ही लगाना है तुझे?
माँ जी, घर का सारा काम तो फैला पड़ा है, अभी पहले मैं बालों में मेहंदी लगा लूँ, फिर घर के काम करती हूँ।
अरे वही तो पूछ रही हूँ, ठंड पड़ रही है और तू ठंड में ही अपने बालों में मेहंदी लगा रही है, सर में दर्द हो जाएगा तेरे, रहने दे ये मेहंदी। आज से पहले तो कभी तूने ये मेहंदी नहीं लगाई।
माँ जी, मेरे बाल ना सफ़ेद हो रहे हैं, शादी से पहले भी मेहंदी लगाती थी मैं, अब तक मेहंदी का रंग नहीं गया था इसलिए नहीं लगाई, लेकिन अब जा रहा है तो लगा रही हूँ।
हे भगवान, क्या होगा आजकल के बच्चों का, जवानी में ही बाल सफ़ेद हो रहे हैं। ये तुम लोग फालतू की चीज़ें लगाते रहते हो ना, इसलिए ही तुम लोगों के बाल इतनी जल्दी कमज़ोर हो जाते हैं।
मैं अपने बालों में वो पुराने समय की तरह सरसों का तेल ही लगाती हूँ, लेकिन फिर भी ऐसे ही हैं मेरे बाल। अब इसमें सरसों के तेल या मेरी कोई गलती थोड़ी है।
फिर तो तेरे माँ बाप से ही तुझे इतने कमजोर बाल मिले होंगे, वरना और क्या कारण हो सकता है।
माँ जी, आपने तो मेरी माँ को देखा ही है, उनके बाल कितने अच्छे हैं और मेरे पापा के बाल भी बहुत सही हैं। मैं ही पता नहीं कहाँ से उजड़ा चमन लेके आ गई।
तू इतनी सी बातों में अपना दिल छोटा मत कर, ये सब तो आम बात हो गई है। अब तू बालों में मेहंदी लगा ले, फिर घर के काम कर लियो।
माँ जी, लग ही गई है मेहंदी, तो अब ज्यादा घने लंबे बाल थोड़ी हैं मेरे जो पूरा दिन ही निकल जाए इसी में। छोटे से तो बाल हैं, मैं जाकर काम कर ही लेती हूँ।
ठीक है बहू, लेकिन तू बार बार अपने बालों को क्यों दोष दे रही है? तूने देखा है ना आजकल के लोगों को, उनके बाल कितने छोटे होते जा रहे हैं, तो वो क्या अब तेरी तरह इन बात को लेकर बैठ जाए और रोने लगे?
मैंने आज तक बालों में मेहंदी और सरसों का तेल ही लगाया है।
तो क्या हुआ, तू भी बालों के डॉक्टर को दिखा दे, वही बता सकते हैं ना कि तेरे बाल इतने क्यों झड़ रहे हैं। समस्या है तो समाधान भी तो होगा ना बहू।
नहीं माँ जी, वो इतना महंगा इलाज बता देंगे मानो जैसे हमें चांद पर घर लेना हो। इससे अच्छा तो मैं ऐसे ही ठीक हूँ, रोज अपने बालों का दुख मना सकती हूँ, लेकिन पैसों का गम नहीं।
पूनम को अपने झड़ते हुए बालों का दुख था, क्योंकि अभी पूनम की ज्यादा उम्र नहीं थी और बालों का इतना झड़ना पूनम को काफी परेशान कर रहा था। लेकिन पूनम फिर भी अपनी सास की बात मानकर बालों को दिखाने नहीं जाती और ऐसे ही रहती है। कई दिनों तक ऐसे ही चलता है। कुछ समय के बाद पूनम घर का धीरे धीरे काम कर रही थी, तभी वहां पर उसकी पड़ोसन लता आती है और पूनम को धीरे धीरे काम करता देखकर लता कहती है।
अरे सुधा की बहू, तू इतने आराम से क्यों काम कर रही है? जल्दी से काम खत्म करके हट जा।
क्या बताऊं आंटी आपको, मेरी कमर और घुटनों में तो इतना समय हो गया है, काफी ज्यादा दर्द होता रहता है और काम करने में भी बहुत परेशानी होती है, तभी तो आराम से काम करती हूँ मैं।
जवानी में ही बूढ़ी हो रही है बहू तू तो, तुझसे ज्यादा जान तो तेरी सास में होगी अभी भी।
आंटी जी, मैं बूढ़ी नहीं हो रही हूँ, बस थोड़ा दर्द है घुटने और कमर में, और इससे कोई बूढ़ा नहीं हो जाता।
बहू बुरा मत मानियो, लेकिन कमर दर्द, घुटनों में दर्द, ये सब बुढ़ापे के ही लक्षण है, वरना जवान लोगों में कितनी फुर्ती रहती है, ये तो मुझे तुझे बताने की जरूरत भी नहीं है।
सच में क्या मैं जवानी में बूढ़ी हो रही हूँ? अगर मैं जवानी में बूढ़ी हो गई तब तो अनुज जी मेरी तरफ देखेंगे भी नहीं और सास बहू एक जैसी ही लगेंगी। माँ जी तो मुझे ताने दे देकर ही मार देंगी। अब मैं क्या करूँ?
अब क्या तुझे भूलने की भी बीमारी हो रही है क्या? यहीं खड़ी हूँ और तू है कि मुझे भूलकर अपनी ही दुनिया में खो रही है। दिखाई दे रहा है ना साफ साफ, या आंखों में भी कोई परेशानी हो रही है?
आंखें तो बिल्कुल ही ठीक है, बस थोड़ा कमर और घुटने में दर्द ही रहता है, और तो कोई प्रॉब्लम नहीं है।
बहू तो एक काम कर, एक बूढ़ों वाली छड़ी ले ले, वो तेरे लिए मदद भी करेगी।
लता पूनम का काफी मजाक बनाने लगती है और उस पर काफी ज्यादा हंस रही होती है।
तभी वहां पर सुधा आती है और लता को अपनी बहू पर इस तरह हंसते हुए देखकर सुधा कहती है।
क्या बात है लता, मेरी बहू पर हंसी आ रही है तुझे? कोई जोक सुनाया है क्या इसने?
नहीं, कोई जोक तो नहीं सुनाया, लेकिन तेरी बहू की जवानी में बुढ़ापा ही जोक है।
अच्छा, वैसे सुनने में आया था कि तेरी बहू तो जवान है और उसमें फुर्ती भी है, और फिर भी घर का सारा काम तुझे ही करना पड़ता है। क्या हुआ, तेरी बहू की फुर्ती तुझे डरा कर रखती है क्या?
अरे मुझे याद आया, मुझे तो पास के सत्संग में जाना था, इसलिए तुझे पूछना आई थी। लगता है तू थोड़ा व्यस्त है तो मैं अकेले ही चली जाती हूँ।
इतना बोलकर लता वहां से जल्दी से 9 2 11 हो जाती है। सुधा तो अपनी बहू को बहुत ज्यादा सपोर्ट करती थी, लेकिन कहीं ना कहीं पूनम खुद ही हिम्मत हारने लगी थी और अपने आप को दूसरों से कम समझने लगी थी। ऐसे ही एक दिन पूनम को अपने पति अनुज के साथ एक पार्टी में जाना था। अनुज अपने कमरे में पूनम का इंतजार कर रहा था कि वो तैयार होकर कब आएगी। थोड़ी देर बाद पूनम तैयार होकर आती है तो पूनम को देखकर अनुज जोर जोर से हंसने लगता है और पूनम से कहता है।
पूनम, तुमने कितना मेकअप कर रखा है, लेकिन ऐसा लग रहा है बूढ़ी घोड़ी लाल लगाम। अरे झुर्री आ रही है तुम्हारे चेहरे पर, जरा ठीक करो अपना चेहरा।
झुर्रियाँ कैसे आ सकती हैं, मैं तो कुछ करती भी नहीं हूँ। और आप अनुज जी कुछ ज्यादा ही हंस नहीं रहे?
हंसू नहीं तो क्या करूं मैं? अरे तुम तो अभी से बूढ़ी लग रही हो, बच्चे भी नहीं हुए अभी तो, पता नहीं आगे चलकर तुम्हारा क्या होगा। तुम योगा किया करो, कम से कम झुर्रियां तो नहीं आएंगी ना।
मुझे यहाँ इतनी टेंशन हो रही है और तुम्हें हंसी आ रही है।
तुम्हें मैंने कितनी बार बोला है कि केमिकल वाली चीजों का इस्तेमाल कम किया करो।
हाँ तो मैंने आज तक अपने बालों में कभी कोई केमिकल की चीजों का इस्तेमाल नहीं किया है, लेकिन बाल तो ठीक नहीं हो रहे ना, और चेहरे पर तो एक दो क्रीम क्या लगा ली, झुर्रियाँ आने लगी।
तुम्हें अच्छे से पता है, इतनी पढ़ी लिखी हो तुम, केमिकल वाली चीजें नुकसान करती ही हैं। तब तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ा था, इसका मतलब ये तो नहीं कि वो सब ठीक थी।
चेहरे पर झुर्रियाँ बोलकर सारा मूड खराब कर दिया। मैं नहीं जा रही पार्टी में, तुम खुद ही अकेले जाओ, मेरा मन नहीं है अब जाने का।
अरे मैंने अपने सारे दोस्तों को बोल दिया है कि तुम भी मेरे साथ आ रही हो, ऐसे मत करो।
हाँ, और मेरी झुर्रियों को देखकर सब यही बोलेंगे कि अपनी माँ को लेकर आया है पार्टी में।
तुम नहीं जाओगी तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा ना, और कोई कुछ नहीं बोलेगा, मैं बोल रहा हूँ ना।
सबसे पहले तो तुमने ही बोला था ना, और अब तुम बोल रहे हो कि कोई दूसरा कुछ नहीं बोलेगा। मैं नहीं जा रही, तुम अकेले ही जाओ।
पूनम इतना बोलकर वहां से चली जाती है। पूनम अपने आप को लेकर अब बहुत परेशान रहने लगी थी। उसे बार बार लोगों से जवानी में बूढ़े होने की बात सुनने को मिल रही थी, इसीलिए पूनम का आत्मविश्वास अब खोने लगा था। अब पूनम ज्यादा कहीं बाहर जाना भी पसंद नहीं करती थी।
और परेशान रहने की वजह से एक दिन पूनम को चक्कर आ जाते हैं और वो गिर जाती है। तभी वहां अनुज और सुधा आते हैं और उसे कमरे में लेकर जाते हैं। पूनम को होश में लेकर आते हैं। तभी सुधा बोलती है,
बहू, मैं इतने दिनों से देख रही हूँ, मन में कोई बात है तो मुझे बता तो सही।
माँ जी, मैं जवानी में बूढ़ी हो रही हूँ, अब आप लोग मुझे पसंद नहीं करेंगे ना?
ओ शिट, तुम अब तक उस बात को लेकर बैठी हो।
क्या बात?
बस यही बात नहीं है, मेरी झुर्रियाँ भी आ रही हैं, शरीर भी दर्द, बाल भी झड़ रहे हैं, ये सब तो।
बहू, तो जिस वजह से परेशान हो रही है, तेरी प्रॉब्लम तो वही है। इतना परेशान होने से ये सब ठीक नहीं होगा।
हाँ, और मुझे माफ़ कर दो, मुझे नहीं पता था तुम्हें उसका इतना बुरा लग जाएगा।
अब बहू तू वही करेगी जो मैं बोलूँगी। सुबह शाम योगा और सलाद खा खाने में, और तेरे बालों को भी मालिश करूँगी मैं, फिर देखियो सब ठीक हो जाएगा।
सुधा अपनी बहू की परेशानी को समझती है और उसे अच्छे से समझाती भी है। फिर घर में सभी लोग पूनम का हौसला बढ़ाते हैं और उसे खुश रखने की कोशिश करने लगते हैं। सोनम की नई नई शादी हुई थी। शादी के बाद ही सोनम की सास उमा सोनम से कहती है,
बहू, मैं देख रही हूँ तेरे पास शायद कुछ अच्छे कपड़े नहीं है पहनने को, तो ऐसा कर, ड्राइवर के साथ जाकर अपने लिए कपड़े की दुकान से कुछ अच्छे कपड़े ले आ।
माँ जी, मेरे पास तो कपड़े हैं, मैं वही चला लूंगी, कोई बात नहीं।
बहू, कुछ समय के लिए तो तुझे ना चाहकर भी अच्छे और ब्रांडेड कपड़े पहनने ही होंगे, क्योंकि तुझे देखने के लिए भी लोगों को आना जाना लगा ही रहेगा।
अब सोनम अपनी सास की बात मानकर ड्राइवर के साथ अपने लिए कपड़े खरीदने निकल पड़ती है। तभी उसे रास्ते में सेल में मिल रही कपड़ों की दुकान दिखती है, जिसे देखकर सोनम अपने ड्राइवर से कहती है,
ड्राइवर, गाड़ी साइड में लगाओ, मैं अभी आती हूँ।
लेकिन मेम साहब, माँ जी ने तो कहा था कि आपको पुराने सक्सेना साहब की दुकान से ही कपड़े लेने हैं।
तुमसे जितना कहा जाए उतना ही करो, बाकी की बात माँ जी और किसी से नहीं कहना।
अब सोनम उन सेल लगी दुकान पर जाती है और अपने लिए कपड़े खरीदती है और कपड़े लेने के बाद ही अपनी सास के दिए हुए पैसों को देखकर कहती है,
अरे माँ जी ने तो 10,000 दिए हैं, लेकिन मेरी शॉपिंग तो 1500 में ही हो गई। कोई बात नहीं, बाकी के बचे पैसे मैं रख लेती हूँ।
अब सोनम शॉपिंग करने के बाद अपने ड्राइवर के साथ घर आती है। अब जैसे ही सोनम घर आती है वैसे ही उसकी सास उमा सोनम से कहती है,
बहू आ गई, देख लिया ना दुकान, हम वहीं से कपड़े लाते हैं। मैंने सक्सेना साहब को फोन कर दिया था, क्या क्या लाई है मुझे भी दिखा।
हाँ हाँ माँ जी, क्यों नहीं, लेकिन ज़्यादा अच्छा होगा कि मैं ये ड्रेस पहनकर आपको दिखाऊं।
ये भी ठीक है, और पैसे तो बचे नहीं होंगे बहू।
नहीं माँ जी, मैंने सोचा आपने जितने पैसे दिए हैं सबके ही कपड़े ले लूँ, तो सारे पैसे खर्च हो गए।
मैं तो इसलिए पूछ रही थी कहीं उधार तो नहीं कर कर आई ना।
अब सोनम अपने कमरे में जाती है और खुद से कहती है,
अभी तो बच गई, वरना माँ जी को भी पता चल जाता कि मैंने सक्सेना साहब की दुकान से नहीं बल्कि सेल से कपड़े लिए हैं।
अब देर शाम उमा अपनी बहू को कहती है,
बहू चल तैयार हो जा, और आज तूने जो कपड़े लिए हैं उनमें से कुछ अच्छा सा पहन कर आ जा, फिर चलते हैं विमला की बेटी की मेहंदी में।
अच्छा माँ जी, मेरा जाना ज़रूरी है क्या? आप चले जाइए ना।
अरे बहू, उसने स्पेशली कहा है कि अपनी बहू को साथ लेकर आना, वरना मैं बात नहीं करूंगी।
ठीक है माँ जी, आप कहती हैं तो मैं अभी तैयार होकर आती हूँ।
अब कुछ देर बाद ही सोनम तैयार होकर आती है और अपनी सास को अपनी साड़ी दिखाते हुए कहती है,
माँ जी बताओ कैसी लगी आपको मेरी ये साड़ी?
साड़ी तो तेरी अच्छी है बहू, पर इसका कलर भी बड़ा ही प्यारा लग रहा है। चल अब मेहंदी की रस्म में हमें समय से पहुंचना है।
अब सोनम और उमा अपनी पड़ोसन विमला की बेटी की मेहंदी में पहुंचते हैं। वहां जाकर विमला सोनम को देखकर उमा से कहती है,
लाखों में एक बहू ढूंढी है उमा तूने, कितनी प्यारी लग रही है इस साड़ी में। वैसे ये साड़ी तो महंगी होगी, कहाँ से लाई और कितने की है?
अरे बहू की पसंद है, 5-6 हजार की तो होगी ही।
हाँ, इतने महंगे कपड़े तो तेरे घर में हर कोई पहनता है।
अब मेहंदी की रस्म चल रही होती है, तभी एक औरत सोनम की तरह ही सेम साड़ी पहनकर फंक्शन में आती है, जिस पर सबसे पहले नजर सोनम की जाती है और वो भी सोनम को देख रही थी। तभी सोनम मन में कहती है,
ना जाने ये औरत मेरे जैसे कपड़े में क्यों आई है, लेकिन जो भी कहूँ मेरे से ज्यादा तो इसके कपड़े ही चमक रहे हैं।
अरे कांता बहन कैसी हो, बड़े ही दिनों बाद आई हो। वैसे साड़ी कितने की है? बड़ी ही अच्छी लग रही है तुम पर।
अरे ब्रांडेड है तो अच्छी लगेगी ही ना, ऐसी वैसी साड़ी नहीं है, पूरे 8000 की साड़ी है।
ये तो तू सही ही कह रही है। वैसे उमा की बहू को देख, उसने भी तेरी तरह ही साड़ी पहन रखी है, लेकिन ज्यादा अच्छी तो तेरी साड़ी ही लग रही है।
अब उमा भी उस औरत और अपनी बहू की साड़ी को देखने के बाद अपनी बहू के पास जाकर धीरे से अपनी बहू से कहती है,
बहू तूने उसी दुकान से साड़ी ली थी ना जहाँ से मैंने तुझे लेने को कहा था?
हाँ हाँ माँ जी, आपको मुझ पर विश्वास नहीं है क्या? तो आप खुद ही पूछ लीजिए उनसे।
अरे बहू, मैं तो बस ऐसे ही पूछ रही हूँ क्योंकि उसकी साड़ी ज्यादा अच्छी लग रही है, बाकी भगवान झूठ ना बुलवाए।
अब विमला उमा के पास आती है और उमा से कहती है,
देख देख कैसे कांता तेरी बहू जैसी साड़ी पहनकर इतरा रही है। उसने भी सक्सेना साहब के यहाँ से ही ली है ये साड़ी, फिर तेरी बहू को उसने रंग उतरी हुई साड़ी क्यों पकड़ा दी?
इस बार जाऊंगी तो बहुत सुना कर आऊंगी उस सक्सेना के बच्चे को, कैसे मेरी बहू को उसने ऐसी साड़ी दे दी।
अब अगली रोज सुबह सुबह चाय के समय ही उमा सक्सेना को फोन लगाती है, जिसके यहाँ से उमा सालों से अच्छी और ब्रांडेड कपड़े ले रही थी। अब सक्सेना से उमा फोन पर कहती है,
जी सक्सेना साहब, कैसे हैं आप? आजकल आप बड़ा ही कपड़ों में धोखाधड़ी कर रहे हैं।
जी कैसी बातें कर रही हैं आप, भला मैं ऐसा क्यों करूंगा?
अरे जो आपने मेरी बहू को कपड़े दिए हैं उनका रंग देखा है, कितना उखड़ा हुआ है।
जी आपकी बहू रानी मेरे दुकान पे आएगी तभी तो मैं उसे कपड़े दूंगा ना। और आप तो जानती है ना मेरी दुकान के बारे में, मैं ऐसे काम कभी नहीं कर सकता हूँ। बेशक कपड़े थोड़े महंगे हैं, लेकिन ग्राहकों को मैं धोखा नहीं दे सकता।
क्या मतलब मेरी बहू आपकी दुकान पर नहीं आई? मैंने उसे रामू के साथ भेजा था, उसे दुकान भी दिखाई थी।
मुझे लगता है आपको कोई गलतफहमी हुई है। आपकी बहू रानी मेरी दुकान पे कभी आई नहीं और ना ही वो मुझसे कोई कपड़े लेके गई है।
अच्छा, आपको याद है ना कि आपकी दुकान पर रामू नहीं आया है?
अरे कैसी बातें कर रही हैं आप, मुझे अच्छे से याद है, यहाँ कोई नहीं आया।
अब उमा अपने घर के ड्राइवर रामू से ये बात पूछती है तो वो भी डर के मारे सब सच बता देता है। सोनम ने जो कपड़े लिए थे वो ब्रांडेड तो बिल्कुल नहीं थे, बल्कि सेल के थे। अब उमा सोनम को तो उस समय कुछ नहीं कहती, लेकिन देर शाम अपनी बहू को पैसे देते हुए कहती,
बहू तो जाकर कपड़े ले आ और कुछ अच्छे लेकर आइयो, ताकि तू विमला की बेटी की शादी में सबसे अलग दिखे।
अब सोनम भी अपने ड्राइवर रामू के साथ कपड़े लेने के लिए निकल पड़ती है, लेकिन उसके पीछे होती है उमा, जो अपनी बहू को फॉलो कर रही थी। अब सोनम रामू को जैसे ही सेल में मिल रही कपड़ों की दुकान के पास रुकने को कहती है, वैसे ही रामू सोनम से कहता है,
मैडम जी, यहाँ ना रुको तो अच्छा है, हमें सक्सेना साहब की दुकान पे जाना चाहिए।
अच्छा रामू, कभी तुमने पैसे बचाने की कोशिश की है अपने आगे के लिए, अपने बच्चों के लिए?
मैडम, मैं तो एक कपड़ा महीने महीने चला लेता हूँ ताकि मेरे घर की ज़रूरतें पूरी हो सके, लेकिन आप लोग, आपको किस चीज़ की कमी है?
मैं पली बढ़ी तो एक मिडिल क्लास घर में ही हूँ ना, तो मुझे इतने महंगे कपड़े पहनने की आदत तो बिल्कुल नहीं है।
अब सोनम अपने ड्राइवर रामू से सेल्स की दुकान के पास गाड़ी रोकने को कहती है और ड्राइवर भी वही गाड़ी रोक देता है। अब जब सोनम अपने कपड़े खरीद कर आने लगती है तभी उसे विमला दिख जाती है, जो कि सोनम से कहती है,
तो ये है तेरे ब्रांडेड कपड़ों का राज। क्या बात है, 100 रुपए वाले कपड़े को तो तेरी सास 1000 का बताती है।
विमला, मेरी बहू चाहे कपड़ों का दाम जितने का भी हो, तू यहाँ क्या शादी के लिए सेल्स में से कपड़े ले रही है?
अरे मैं तो बच्चों के लिए यहाँ कपड़े लेने आई थी, लेकिन मुझे यहाँ तेरी बहू दिख गई। जो अमीरी तुम सास बहू दिखा रहे हो उसका राज मुझे आज पता चला।
और तेरी रहीसी का राज भी मुझे आज ही पता चल गया विमला। और तू बहू चल, तेरी शॉपिंग हो गई हो तो घर चल।
उमा और सोनम घर पहुंचते हैं। वैसे ही उमा अपनी बहू सोनम से कहती है,
बहू, किसी चीज की कमी कर रही हूँ क्या मैं तुझे, जो तू मेरा नाम मिट्टी में मिलाने पर तुली है?
माँ जी, मुझे इतने महंगे कपड़े पहनने की आदत नहीं है, और जब मैं गरीब लोगों को देखती हूँ तो मुझे बहुत दया आती है। पहनने के लिए उनके पास कुछ भी नहीं होता और हमारे पास तो।
तो बहू, उन्हें तू सेल से लेकर क्यों देकर आई? अपने लिए ले लेती कपड़े, या अपने लिए अच्छे कपड़े खरीद तो सकती ही है ना तू।
माँ जी, आगे से मैं आपको शिकायत का मौका नहीं दूंगी, लेकिन इन कपड़ों का क्या करूं?
उन लोगों को दे दे जिन्हें असल में इनकी जरूरत है।
अब सोनम अपनी सास उमा की बात को समझती है और उसके बाद सेल के कपड़े पहनना छोड़ देती है।